नमो नमाहा शप्तमी कक्षिया रुचिरा एकी पाठ्य पुस्तकस्य अनुशिक्षणे स्वागतं अध्यवयं चतुर्थं पाठं पठामाहा पाठस्य नामा अस्ति हास्य बालकविसं मेलनं अस्मिन भागे वयं सविवरणं पाठवाचनं कुर्माहा अस्मिन भागे पाठस्य वाचनं विवरणंच कुर्माहा अध्युना पाठस्य वाचनं कुर्माहा विविधा वेश भूशा धारिणाह चत्वाराह बालकवयाह मन्चस्य उपरी उपविष्टाह संति अधाह श्रोताराह हास्य कविताश्रवनाय उत्सुकाह संति कोलाहलं चकोरवंति संचाल कहा अलमकोलाहलेन अध्या परमहर्षस्य अवसराह यत अस्मिन कवि संमेलने काव्यहंतारह कालयापकाश्य भारतस्य हस्य कवि धुरंधराह संति एही करतलत ध्वनिना वयम एतेशाम स्वागतम कुर्महा गजाधराह सर्वे भ्यो अरसे के भ्यो नमो नमाहा प्रथमम तावद अहम आधुनिकम वैद्यम उद्देश्य सुयम काद्यम श्रावयामे वैद्यराज नमस्तु भ्यम यमराज सहोधरा यमस्तु हरति प्राणान वैद्यह प्राणान धनानिचा सर्वे उच्चै हसंति कालांत कहा अरे वैद्यास्तु सरवत्र परन्तु नते माद्रिशाह कुषलाह जनसंख्या निवारने ममापि काव्यम इदम्श्रणवंतु भवन्ताह चिताम प्रज्वलिताम द्रिष्ट्वा वैद्यो विस्मय मागताह नाहम गतो नमेब्राता कस्येदम हस्तलागवं सर् तुन्दिलह तुन्दस्य उपरी हस्तम आवर्तयन। तुन्दिलो हम भोह ममापि इदम्काव्यम श्रुयताम जीवने धार्यताम चा। परान्नम प्राप्य दुर्बुद्धि मा शरीरे दयाम कुरू परान्नम दुरलभम लोके शरीराणी पुनह पुनह सर्वे पुनह अट्टा हासम कुरवन्ति चारवा काहा आम आम शरीरस्य पोषणम सर्वथा उचितमेव यदि धनम नास्ति तदा रिनम कृत्वापी पौश्टि कहा पदार्था एवभोगत व्याहा तथा कथा यती चारवाक कवी ही यावज जीवेत सुखम जीवेत रिनम कृत्वा घृत्वा पृत्वा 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 बाल कहा, शुयताम, शुयताम भोहो, ममापी काव्यम, गजाधरं कविम चेव, तुन्दिलं भुज्य लोलूपं, कालांतकं दथा वैद्यं, चारवाकंचा नमाम्यहां, काव्यम श्रावेत्वा, हा, हा, हा इतिकृत्वा हसती, अन्ये चापी हसंती, सर्वे ग्रिहं अधुना, पाठस्य विवरनम पश्यामहा, अत्र एकम कवि सम्मेलनम वर्थते, एतद हास्य कवि सम्मेलनम असती, अत्र बालकाह कवयाहसंती, तेके पश्यामहा, सर्व प्रथमाह कविह असती, गजाधरहा, दुतियह कविह असती, कालांतकहा, तुतियह कविह असती, तु चतुर्थाह कविही अस्ति चार वाकाह अग्री पठामाह विविधा वेश भूश धारिणाह चत्वारह बालकवयाह मंचस्य उपरी उपविष्टाह संति पश्यंतु चत्वारह बालकवयाह संति बालकवयाह इत्युक्ति चाइल्ड पोईट्स कविही इत्यस्य बहुवचिनाम अस्ति कवयाह ते बालकवयाह विविधा वेश भूश धारिणाह संति विविध वेश भूशा धारण अत्युक्ते भिन्न भिन्न प्रकार काणि वस्त्राणि ध्रतवंत जनाह अर्थात तेशाम वेश भूशायाम वैविध्यम अस्ते बाल कवायाह कुत्र उपविष्टाह संते बाल कवायाह मंचस्य उपरी उपविष्टाह संते मंच इत्युक्ते वेदिका स्टेज मंच इत्यस्या शष्ठी विभगते है एक वचनाम आस्ते मंचस्या उपविष्टाह इत्युक्ते सीटेड उपविष्टा इती पदस्य वह वचनाम आस्ते उपविष्टाह अस्मिन वाक्ये उपरी इती अव्यायपदम अस्ते अग्रिमाम पंक्तिम पठामाह अधाह श्रोतारह हास्य कविता श्रवनाया उत्सुकाह संते कोला हलम्च कुर्वन्थे मंचस्या अधाह के संते मंचस्या अधाह श्रोतारह संते श्रोता रह इत्युक्ते प्रेक्षकाह श्रोता इती श्रोत्री इती रीकारां तशब्दस्या प्रथमा विभगते ही एक वजनम आस्ते श्रोता रह इती बहुवजनम आस्ते श्रोता रह की द्रिशाह संते? श्रोता रह हास्य कविता श्रवनाय उत्सुकाह संते श्रवनाय इत्युक्ते श्रवनार्थम उत्सुकाह इत्युक्ते उत्साहिताह उत्सुकाह इती एकवजनम आस्ते उत्सुकाह इती बहुजनम आस्ते श्रोताराह किम कुरवन्ते? श्रोताराह कोलाहलम कुरवन्ते? कोलाहलाह इत्युक्ते शोर, 29 कोलाहलाह इत्यस्या दुतिया विभक्ते एक वचनम अस्ते कोलाहलम श्रोताराह किमर्थम कोलाहलम कुरवन्ते? श्रोताराह कभिताम श्रोतम इच्छंते? ते विलंबं नसहने अध़ ते कोलाहलाम कुर्व्वान्ते असमन वाक्ये उपरी अधाह योथ अव्यायद्वयम आष्टे अग्रे पश्यामह मचस्य संचालकः किम वदाते संचाल कह वदति अलं कोलाह लेना अध्या परम हर्षस्य अवसरह यत अस्मिन कवि सम्मेलने काव्य हंता रह काला यापकाश्य भारतस्य हास्य कवि धुरंधराह समागताह संति एही करतलत ध्वनिना वयं एतेशाम स्वागतन कुर्माहा कह वदति अलं कोलाह लेना इती संचाल कह वदति अलं कोलाह लेना अर्थात कोलाहलह मास्तु कोलाहला इत्यस्या तृतिया विभाकतेह एक बचनम अस्ते कोलाहलेना संचाल कह इत्युकते यह संचालनम करोती अर्थात सूत्रधारहा, एंकर अध्या कस्या अवसरहा आस्ते अध्या परम हर्शस्या अवसरहा आस्ते परम इती अव्यायपदम आस्ते परम इत्युकते अत्यधीकम हर्शस्या इत्युकते प्रसन्नताया हा कि मर्थम परम हर्शस्या अवसरहा आस्ते यताह अस्मेन कवी सम्मेलेने काव्य हंता रहा कालया पकाश्या भारतस्या हस्या कवी धुरंधराह समागताह संते काव्य हंता यती एक वचनम आस्ते काव्य हंता रहा यती बहु वचनम आस्ते काव्य हंता रहा यत्युक्ते काव्यस्या विनाशकाह The stories of poetry कालयापकाष्चा इत्यत्रः पदद्वयम इस्ति कालयापकाह च इति अभ्ययपदम अस्ति कालयापकाह इति एकवचनम अस्ति कालयापकाह इति बहुचनम अस्ति कालयापकाह इत्युक्ति कालस्ययापनम्य कुर्वंति अथवा People who whiling away the time काव्यहंतारह कालयापकाह चा इती पदद्वयम अत्रा संचालकेन व्यंग्य रूपेन उक्तम अस्ते हास्य कवी धुरंधराह इती एक वजनम अस्ते हास्य कवी धुरंधराह इती बहवजनम अस्ते हास्य कवी धुरंधराह इती उक्ते हास्य कवीशु श्रेश्ठाह समागताह इत्यत्रा सम उपसर्गाह गमधातु हो क्तप्रत्यएहच्य अस्ति。 यस्य अर्थह अस्ति आगतवन्तह अर्थात अस्मिन बाला नाम कवी सम्मेलने भारतश्य हस्य कवीशु श्रेश्ठाह आगतवंताह संति एते नकेवलं काव्यस्य विनाशकाह संति अपितो समय वाहकाह अपिसंति अस्मन काव्य काव्य हंतारह काव्य विनाशकाह चा इती पदम व्यंग्य रूपेण उक्तमस्ति अग्रे पश्यंतो संचाल कह एतेशाम स्वागतम कथम कारायाती एही करतलत ध्वनिना वयम एतेशाम स्वागतम कुर्माह एही इत्युक्ते आगच्छ करतलत ध्वनिना इत्युक्ते करताडनेना कुर्माह इतिपदम उत्तम पुरोशास्य बहुवचनम अस्ति वाक्यार्थाह अस्ते वयमसर्वे करताडनेन एतेशाम अभिवादनं कुर्माः ध्वनी इते इकारांत पोमलेंग सब्दस्य तृतिया विभक्ते एक वजनाम अस्ते ध्वनिना अधुना वाक्यस्या सरलार्थं पश्यामाह मंचस्य संचालकाह वदति कोलाहलाह मास्तु अध्य बहुप्रसनतायाह क्षणम अस्ति असमिन कवी संबिलने काव्यविनाशकाह समयय आपकाहचा भारत देशस्या हास्य कवी श्रिष्ठाह आगतवंतह संति आगच्छ करताडनेन वयम एतेशाम स्वागतम कुर्माह इदानिम अग्रे पश्यामाह गजाधरह वदति सर्वे भ्यो रसे के भ्यो नमो नमाह प्रथमम तावद अहम आधुनिकं वैद्यम उद्देश्या स्वकीयम काव्यम श्रावयामि अधुना एकाइकं वाक्यम पश्यामाह गजाधराह के भ्याह नमो नमाह वदती, गजाधराह सर्वे भ्यो रसी के भ्याह नमो नमाह वदती, सर्वे भ्यो रसी के भ्यो इत्यत्रा चतुर्थी विभक्तेह पदद्वयम आस्ती, सर्वे भ्याह अरसी के भ्याह, सर्वे भ्याह इती विशेशन पदम आस्ती, तथा अर गजाधराह प्रथमौं कम उद्ध्यष्य स्वकियं काव्यंकाव्यं गजाधरह प्रथमं आधुनिकं वैद्यम उद्धिष्य स्वकियं काव्यं शावायति आधुनिकं वैद्यम इत्यत्रा अपे एकं विशेशन पदम आस्ते अपरं विशेश्य पदम आस्ते पतद्वय अपे समान विभक्ति ही आस्ते स्वकियम काव्यम इत्युक्ते स्वस्य कविताम अग्रे गजाधरह एकम श्लोकम श्रावयते कह श्लोकह इती अग्रे पश्यामा वैद्यराज नमस्तु भ्यम यमराज सहोधरा यमस्तु हरति प्राणान वैद्यह प्राणान धनानिचा श्लोकस्या पदा विभागम पश्यन्तु वैद्यराज नमह तुभ्यम यमराज सहोदरा यमह तु हरति प्राणान वैद्यह प्राणान धनानि चा श्लोकस्या अन्वयम गुर्मह हे यमराज सहोदरा वैद्यराज तुभ्यम नमह यमह तु प्राणान हरति परन्तु वैद्यह प्राणान धनानि चा हरति इदानीम श्लोकस्या अर्थम जानी मह अस्मन श्लोके त्रिनी वाख्यानी संति प्रथमम वाख्यम अस्ति हे यमराज सहोदरा वैद्यराज तुभ्यम नमह दुतियम वाख्यम अस्ति यमह तु प्राणान हरति तुतियम वाख्यम अस्ति वैद्यह प्राणान धनानि चा हर पश्यन्तु, प्रथमें वाक्ये वैद्यराज इती विशेश्य पदम अस्ते, यमराज सहोदर इती विशेशन पदम अस्ते, यमराज सहोदर वैद्यराज इती संबोधन पदेश्ताह, सहोदरह इत्युक्ते भ्राता, तुभ्यम इत्युक्ते तवकृते, नमह इत्युक्ते नमस्कारहा अधुना श्लोकार्थम अवगत्चामाहा कह यमराज सहोदरहा आस्ते वैद्यराजाह यमराज सहोदरहा आस्ते यमह किम करोती, यमह प्राणान हरती, प्राणान इत्युक्ते जीवनम, हरती इत्युक्ते छीनता है, स्नाचेज वैद्यह किम किम हरती वैद्यह प्राणान धनानिच हरती कभी ही वैद्यराजम यमराज सहोदर रह इती वदती किमर्थम इती जानाती वा कवी ही वैद्यस्य परिहासम करोती अताह वैद्यम यमराज सहोद रह इती वदती यमाह मृत्यो देवता अस्ती वैद्याह ताद्रिशह वा इतो पी अग्रे अस्ती कदाचेत वैद्यस्य चिकित्छा कारण ताह रोगी मरणम प्रापनोती तथा पी वैद्याह धनम्तो अवश्यम सुई करोती तसमात उक्तम वैद्याह प्राणान हराती धनम अपि हराती एवं कवी गजाधरस्य कविताम शुत्वा सर्वे किम कुर्वन्ती सर्वे उच्चैह हसंती असमेन वाक्ये उच्चैह इती अव्ययपदम अस्ती अरे वैद्यास्तु सरवत्र परांतु नते माद्रिशाह कुषलाह जनसंख्या निवारने ममापि काव्यम इदम्श्रणवन्तु भवन्ताह वैद्यास्तु इत्यत्रा पदद्वयम अस्ती वैद्याह तु इती कालांत कह इती एकाह वैद्याह आस्ती सह स्वस्थ्य प्रशम्साम करोती अधुना कालांतकस्य एकैकम वाक्यम पश्यामा हा की सर्वत्रसंती वैद्याह सर्वत्रसंती कालांतकह वैद्यानाम विशये किम वदती कालांतकह वैद्यानाम विशये वदती न ते माद्रिशाह कुशलाह जनसंख्या निवारने माद्रिशाह इत्युक्ते मत सद्रिशाह कुशलाह इत्युक्ते निपुणाह जनसंख्या निवारने इत्युक्ते जनसंख्यायाह निवारने अर्थात अहम निपुणाह वैद्याह असमे अहम अधिक जनान माररयामी, अन्य वैध्याह मत सद्रिशाह न संती, ते नहिने पुनाहा अग्रे सहवदती, ममापी काव्यम इदम श्र्नवन्तु भवन्ताह, ममापी इत्यत्र पदद्वयम अस्ती मामा अपि चा काव्यम इदम इत्यत्रा विशेशन विशेश्य भाव सम्बंधा आस्ति काव्यम इतिपदम नपुंसक लिंगे आस्ति अताह इदम इतिपदम अपि नपुंसक लिंगे आस्ति यतोहि यद लिंगम विशेश्य अस्य भावति तद एवलिंगम विशेशनस्य अपिभवाती श्रिणवन्तु इत्युक्ते श्रवणम कुरवन्तु वाक्यस्य अर्थाह अस्ते भो वैध्याहतु प्रत्येकस्मिन स्थाने संते परंतु ते सर्वे जनसंख्या निवारने मया सद्रिशाह नसंते अहम्तु तस्मे निपुणाह अस्में, अहम्तु जनान मारयामी, जनसंख्याम न्यूनी करोमी, तेशाम सरवेशाम एताद्रिशं सामर्थ्यम नास्ते, अताह अधुना भवन्ताह ममा अपिकाव्यम शुणवन्तु किमकाव्यम एती अग्रिपश्यामाह चिताम प्रज्वलिताम द्रिश्ट्वा वैध्यो विस्मयमा अगताह नाहम गतो नमे भ्राता कस्येदम हस्तलागवं पदविभागह एवम आस्ते चिताम प्रज्वलिताम द्रिश्ट्वा वैध्यो विस्मयम अगताह नाहम गताह नाहम भ्राता कस्येदम हस्तलागवं अन्वयं पश्यामाह प्रज्वलिताम चिताम द्रिष्ट्वा वैद्यह विस्मयं आगताह न अहम गताह नमी भ्राता गताह तरही कस्या इदम हस्तलाघवं अस्ति पश्यामाह विस्मयं आगताह इत्यत्र अपि पदद्वयं अस्ति न अहम कस्येदम इत्यत्र अपि पदद्वयं अस्ति कस्या इदम कस्येदम इत्युक्ते किसकायाह वैद्यह इत्युक्ते चिकित्सकाह इदानीम श्लोकस्या अर्थम पश्यामह प्रज्वालिताम चिताम द्रब्श्ट्वा वैध्याह विस्मया मागता हा प्रज्वलिताम चिताम इत्युक्ते किन्डल्ड पेड चिता इत्युक्ते शवसम्सकारस्य अगनि है प्रज्वलिताम चिताम इत्यत्र विशेशन विशेश्य भाव सम्बन्धा अस्ति चिता इती स्त्रीलिंग पदम आस्ति, दुतिया विभक्तो आस्ति, अताह प्रज्वलिता इती पदम अपी स्त्रीलिंगम आस्ति, दुतिया विभक्तो आस्ति विस्मयम इत्योक्ते आश्चरियम, सर्प्राइस वैद्याह ग्रामं गच्छती तत्रा सह चितां पश्यती चिता प्रज्वलिता आस्ती सह चिन्तयती कस्यचित मरणं अभवात मरणस्यकारणं कह अहम नगतह नवा ममभ्राता अभिगतह तताबी कस्यचित मरणं अभवात अतह कस्यचातुर्यम एतद गतह इत्युक्ते गतवान हस्तलागवं इत्युक्ते चतुरता एवं कालांत कह श्लोकेन वैद्यम परिहसती तदरंतरम सर्वे पुनहा हसंती अग्रिपठामा हा तुन्दिलहा तुन्दस्य उपरी हस्तम आवर्तयन वदती तुन्दिलोहं भोहु ममापी इदमकाव्यम श्रुयताम जीवने धार्यताम चा परान्नम प्राप्य दुर बुद्धे मा शरीरे दयाम कुरू परान्नम दुर लभम लोके शरीर आणि पुनह पुनहा तुन्दिलहा कथम वदती तुन्दिलहा तुन्दस्य उपरी हस्तम आवर्तयन वदती तुन्दम इत्युक्ते उदरम तुन्दस्य उपरी इत्युक्ते उदरस्य उपरी हस्तम आवर्तयन इत्युक्ते हस्तम भ्रामयन सह तुन्दस्य उपरी हस्तम आवर्तयन किम वदती? सह वदती तुन्दिलोहम भोहु ममापी इदम काव्यम श्रुयताम जीवने धार्यताम चा तुन्दिलोहम इत्यत्रा पदद्वयम आस्ति तुन्दिलाह अहम इति किम श्रुयताम काव्यम श्रुयताम श्रुयताम इत्युकते सुना जाए Let it be heard जीवने किम धार्यताम जीवने काव्यम धार्यताम जीवने इत्युकते जीवनमे In life धार्यताम इत्युकते धार्यताम किया जाए Let it be applied अग्रे तुन्दिलाह श्लोकम वदते परान्नम प्राप्य दुर्बुद्धे माँ शरीरे दयाम कुरू परान्नम दुर्लभम लोके शरीराणी पुनाह पुनाह परान्नम प्राप्य दुर्बुद्धे माँ शरीरे दयाम कुरू परान्नम दुर्लभम लोके शरीराणी पुनाह पुनाह अन्वयम पश्यामाह हे दुर्बुद्धे परान्नम प्राप्य शरीरे दयाम मा कुरू यतो ही अस्मिन लोके परान्नम दुरलभं आस्ते शरीराणि तु पुनाह भवंते दुर्बुध्य इत्युक्ते मूर्खाह सिली दुर्बुध्य इते संबोधन पदम आस्ते परान्नम इत्युक्ते अन्येशाम अन्नम अदर्स फूज प्राप्य इत्युक्ते प्राप्तिम कृत्वा मा इत्युक्ते मत डोंट अस्मिन वाक्य अव्यानी संते भोह चा मा पुनाह पुनाह तुन्धिलाह भोजन प्रियाह अस्ते सह केवलं भोजन विशये चिन्तायाती आरोग्य विशये न चिन्तायाती अतह सहवदती हे मूर्ख यदा अन्येशाम अन्यम प्राप्नोती तदा शरीरस्या आरोग्य विशये चिंतां मा करोतु यतो ही असमिन लोके अन्येशाम भोजनम कष्टेन लभ्यते शरीरम तो वारम वारम प्राप्तुम शक्नु महा अर्थात आउशधम स्वीकृत्या स्वास्थ्याम समीकर्तुम शक्याम तदनंतरम सर्वेपुनह अटाहासम कुर्वन्ती अटाहासा इत्युकते जोर से हसना बोईस्टरस लाफ्टर अग्रिमह कवी ही चारवा कहास्ती चारवा कहवदती आम आम शरीरस्या पोशनम सर्वथा उचितमेवा यदि धनम नास्ती तदा रिणम कृत्वापी पोश्टिका पदार्था एवभोगतव्याहा आम इत्युकते यस हां कस्या पोशनम सर्वथा उचितमेवा शरीरस्या पोशनम सर्वथा उचितमेवा उचितम इत्युकते योग्यम सुटेवल पोशनम इत्युकते संवर्धनम नरिश्मेंट यदि धनम नास्ते तदा कथम भोजनम करणियम यदि धनम नास्ते तरही रुणम कृत्वाबी भोजनम करणियम रुणम इत्युक्ते उधार जेट पोष्टिकह इत्युक्ते पुष्टि दायकाह भोगतव्याह इत्युक्ते खाना चाहिए अत्र पोष्टिकह पदार्था एत्युक्ते अत्युत्तमाम भोजनम अग्रेपश्या महा किम कथयती चार वाग कवी ही? सह कथयते यावत जीवेत सुखम जीवेत रिणम कृत्वा घृतम पिवेत अत्र श्लोकान शह अस्ते एतस्य पदविभागम कुर्माह यावत जीवेत सुखम जीवेत रिणम कृत्वा घृतम पिवेत इवानिम अन्वयम पश्या महा यावत जीवेत तावत सुखम जीवेत रिणम कृत्वा घृतम पिवेत यावत इत्युक्ते जब तक, जीवेत इतिपदं विधिलेंग लकारे प्रथम पुरुषस्य एक वचनम अस्ते, जीवेत इत्युक्ते जीवनम करणियं, घृतम इत्युक्ते घी, पिवेत इत्युक्ते पानम करणियं, अत्रा घृतम पिवेत इत्युक्ते स्वादेश्टम भोजनम करणियम इत्यर्था हा श्लुकस्य तात्परियम पश्यामह अत्रा चार वाकाह वदति यह कोपी यदा परियंतम जीवनम या पयेत तावत परियंतम सुखे न या पयेत जीवनस्यकृते लज्जाम विना रिणम स्वी करणियम तेन जुनेना गृतस्य पाने अपे करणिया अग्रे श्रोताराह प्रिच्छनते तरही रुनस्य प्रत्यरपणम कथम श्रोताराह इत्युकते श्रोत्रिजना रुनस्य इत्युकते कर्जिका अफ़ डेट प्रत्यरपणम इत्युकते लोटाना रिपेइंग अस्मिन वाक्ये तरही कथम येति अव्याय द्वय चार वाकाह वदति शुयताम मम अवर्शिष्ठम काव्यम गृतम पीत्वा श्रमम कृत्वा रणम प्रत्यरपयेत जनाहा चार वाकाह किम वदति चार वाकाह वदति शुयताम मम अवर्शिष्ठम काव्यम अवर्शिष्ठम एत्योते बचाह हुआ रिमेनिंग चारवाकाह पूर्वम श्लोकार्धम उक्तवान अत्रह चारवाकाह श्लोकस्य अग्रिमम भागम वदती कोपी जनह प्रिच्छते जनह कथम रुणस्य प्रत्यरपणम कुरियात सह वदती गृतम पीत्वा श्रमम गृत्वा रुणम प्रत्यरपयेत जनह अर्थात प्रथमं ग्रुतं पिवतू, पोष्टिकं आहारंचे खादतू, तदा शक्ति ही भवती, परिशमं करोतू, धनं प्रापनोतू, इरणास्या प्रत्यरपणं करोतू वाक्ये आगतानाम, विशेष्टपदानाम अर्थम अवगाच्छा माहा पित्वा इत्यत्रा, पाधातुह, क्त्वा प्रत्याहचा आस्ते पित्वा इत्युक्ते, पीकर, having drunk कृत्वा इत्युक्ते, करके, श्रमाह इत्युक्ते, परिश्रमाह, effort श्रमाह एत्यस्या दोतिया विभक्ते एक वचनाम आस्ते श्रमम प्रत्यर पायेत एत्युक्ते लोटाना चाहिए प्रत्यर पायेत एत्यत्रा प्रति एति उपसर गहा आस्ते जी धातो हो अस्ते तस्या विधी लिंगला कारे प्रथामा पुरोशस्या एक वचनाम अस्ते प्रत्यर्पायेत इती अग्रे पश्यांतो काव्य पाठ श्रवणेना उत्प्रेरिताह एकाह बालकोपी आशुकविताहम रचयाती हास पूर्वकमचा श्रावायती वाक्यस्या शब्दार्थान अवगच्छामाह काव्य पाठ श्रवणेना इत्युकते काव्य पाठम शुत्वा उत्प्रेरिताह इत्युकते प्रेरिता इन्स्पायर्ड आशुकविताम इत्युकते एक्स्टेम्पूर पोयम आशु इत्युक्ते जटिती असमिन वाकिये क्रिया पदद्वयम अस्ती रचायती श्रावयती रचायती इत्युक्ते रचनाम करोती Composes श्रावयती इत्युक्ते वदती Makes somebody here बाल कहा किम रचायती आशु कविताम रचायती कथम कविताम श्रावयती हास पूर्वकम कविताम श्रावयती हास पूर्वकम इत्युक्ते विद स्माईल अग्रि पश्यामह बाल कह वदती श्रुयताम श्रुयताम भोह ममापिकाव्यम गजाधरम कविम चेवा तुन्दिलम भोज्यलो लुपम कालांतकम तथा वैद्यम चार्वाकम चा नमाम्यहम पदा विभाकम पश्यामह गजाधरम कविम चा एवम तुंदिलम भुज्य लोलुपम कालांतकम तथा वैद्यम चार्वाकम चा नमाम्य अहम अन्वयम पश्यामह इदानिम श्लोकस्य अर्थम जानीमा है अहम नमामे अहम कम नमामे अहम गजाधरम नमामे नमामे इत्युकते नमस्कारम करोमे की द्रिशम गजाधरम नमामे कविम गजाधरम नमामे की द्रिशम तुन्दिलम नमामे भोज्य लोलुपम तुन्दिलम नमामे लोलुपह इत्युकते अती इच्छुकाह बालकह अन्यम कमकम नमस्करोती बालकह कालांतकम वैद्यम चारवाकम चा नमस्करोती अस्मिन वाक्य अव्यायानी संति भोह चैव तथा चैव इत्यत्र पदद्वयम आस्ति च एव अधुना श्लोकस्या तात्परियम अवग च्छामाः बालक हा कविम गजाधरं भोजनस्य अति इच्छुकं तुंदिलं कालांतकं वैद्यं तथा दार्शनिकं चारवाकं नमस्करोति अगरे किम भवति इति पश्यामाः काव्यम श्रावयत्वा हा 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 इति कर्थ्वा हासति अन्य चापी हसंति सर्वें गिहं गजांति काव्यम श्रावाइत्वा कहा हसती, काव्यम श्रावाइत्वा बाल कहा हसती, श्रावाइत्वा इत्युक्ते सुनाकर, अन्ये किमकुर्वंती, अन्ये अपिहसंती, तदन अंतरम सर्वे किमकुर्वंती, सर्वे ग्रिहम गच्छंती, पाठे आगतानी अभ्यायानी संते अध्या, अधाह, अन्ताह, अपि, अलाम, उच्चैह, उपरी, एकदा, एवा, कदा, कदापि, किन्तु, कुत्रा, चा, तथैवा, तावत, तु, ना, नीचैह, पराम, पुनाह, बही, भोह, मा, सदा, सर्वत्रा, विशेशना विशेश्य पदाने, यथा सर्वेभ्याह, अरसीके भ्याह, अवशिष्टम, काव्यम, आधुनिकम, वैद्यम, इत्यादयाह, एतावता, चतुर्थ पाठस्या, वाचनम, विवरणम, चा समाप्तम, अभ्यास भागे, पुनर मि लामा हा, धन्यवादा हा